हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं financial management को हम किस तरीके से पढ़ें जिससे कि हमारा टॉपिक इजीली सारा कवर हो पाए। चलिए आइए देखते हैं विदाउट टाइम वेस्टिंग। हमारा सेमेस्टर थ्री, सेमेस्टर थ्री एनईपी और सेमेस्टर फाइव में सीबीसीएस दोनों में एफएम है और दोनों के सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। दोनों का सिलेबस एग्जैक्टली सेम है। तो सर अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले चैप्टर वाइज मैं आपको बता दूं कि कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और किस हिसाब से फ्लो में पढ़ोगे तो आपको इजीली financial management समझ में आने लगेगा। इसका टेन ईयर भी मार्केट में आ चुका है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले तो unit number one, unit number one, इस यूनिट के अंदर दो चैप्टर हैं। नंबर वन थ्योरी का basic concept, theory basic concept. Number दो time value of money, value of, और इसी को हम मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस भी कहते हैं। मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस के नाम से भी पॉपुलर रहता है ये चैप्टर। ये हमारा है यूनिट नंबर वन। मैं आप सभी स्टूडेंट को सलाह दूंगा कि इसको पहले बिल्कुल भी स्टार्ट ना करें, क्योंकि थ्योरी आप स्टार्ट कर भी देते हैं तो कोई बेनिफिट मतलब कि लास्ट टाइम पे फिर अगेन आपको लर्न करना होगा, और थ्योरी में से क्या इंपॉर्टेंट है वो लास्ट में मैं बताऊंगा। इस यूनिट को बिल्कुल स्टार्ट ना करें। इसके बाद आ जाइए यूनिट नंबर टू। जो यूनिट नंबर टू है इसके अंदर चैप्टर नंबर थ्री बनेगा, that is capital budgeting. Capital budgeting book के अंदर इसको दो चैप्टर में डिवाइड किया हुआ है, लेकिन है एक ही चैप्टर ये। इसको भी बिल्कुल स्टार्ट ना करें स्टार्टिंग में। हाँ, आपके कॉलेज के इंटरनल में यही सारे चैप्टर्स आ रहे होंगे, तो मैं उन बच्चों को बता रहा हूं ये इंटरनल के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कि अपने आप financial management को किस तरीके से आप स्ट्रांग करेंगे, मैं उसकी बात कर रहा हूं।
यूनिट नंबर थ्री, इसके अंदर हमारा चैप्टर नंबर फोर आ जाता है। सबसे पहले मैं लिख लेता हूं लीवरेज। चैप्टर नंबर पांच E B I T, chapter number छह कॉस्ट ऑफ कैपिटल और चैप्टर नंबर सात value of firm, value of firm. और ये लास्ट वाला चैप्टर जो है ना value of firm, theory of capital structure के नाम से भी जाना जाता है। ये ये हमारा थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर के नाम से जाना जाता है। आपको पढ़ाई यहां से स्टार्ट करनी है। सबसे पहले आपको ये करना है, मैं नंबर लगा रहा हूं यहाँ पे, फिर आपको ये पढ़ना है, फिर आपको ये पढ़ना है, ये दूसरे नंबर पे, और ये तीसरे नंबर पे, फिर आपको ये पढ़ना चाहिए that is चौथे नंबर पे। अगर आप कहीं पे क्लासेस और कोचिंग ले रहे हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, वो टीचर आपको उसी के अकॉर्डिंग बता देंगे। जैसे मैं अपने बच्चों को इसी फॉर्मेट में पढ़ाता हूं तो मैं बता रहा हूं, लेकिन जो बच्चा सेल्फ स्टडी करने का सोच रहा है यूट्यूब पे, मैं उनके लिए ये चैप्टर्स बता रहा हूं। इसके बाद यूनिट नंबर थ्री के बाद यूनिट नंबर फोर, इसके अंदर चैप्टर नंबर आठ आ जाता है, that is dividend. वैसे दो चैप्टर है, एक डिविडेंड है पॉलिसी है, और एक डिविडेंड डिसीजंस है, इस तरीके से है। बट मैं एक ही चैप्टर मानता हूं, थ्योरी का चैप्टर है ये एक तरीके से, इसको भी अभी नहीं करना। इसके बाद आ जाता है यूनिट नंबर फाइव, इसके अंदर आपके चैप्टर्स नंबर नाइन है। Chapter number nine operating cycle, chapter number ten working capital, working capital, chapter number eleven cash budget, Chapter number 12 receivable management, chapter number 13 economic order quantity EOQ। तो आप देखिए ये चैप्टर 13 है एफएम में। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि यार एफएम सब्जेक्ट्स हो जाएगा, लास्ट टाइम पे पढ़ लेंगे, तो ये गलती बिल्कुल नहीं करना। अब आपको चौथे नंबर के बाद पांचवें नंबर पे ये चैप्टर स्टार्ट करना है, छठे नंबर पे ये चैप्टर स्टार्ट करना है, सातवें नंबर पे ये चैप्टर स्टार्ट करना है। जब ये चैप्टर स्टार्ट कर लो, आठवें नंबर पे ये चैप्टर स्टार्ट कर सकते हो। मैं टाइम के हिसाब से बताता हूँ। नौवें नंबर पे आपको ये चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए, नाउ दसवें नंबर पे आपको ये चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए और ग्यारहवें नंबर पे आपको ये चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए। टोटल तेरह चैप्टर है और बारहवें नंबर पे ये चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए और लास्ट में आप थ्योरी को रीड करिए। तो ये पूरा का पूरा यूनिट वाइज हमारा financial management का सिलेबस है। बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं, अब मैं अगर अपने लाइव क्लासेस की मैं बात करूं जो मैं पढ़ाता हूं, उसके अंदर यूनिट नंबर थ्री डन हो चुका है, यूनिट नंबर फाइव भी डन हो चुका है। अब उनका मैं चैप्टर जो स्टार्ट करने वाला हूं that is ये, फिर उनका बस ये रह जाएगा, ठीक है ना। तो ये रहता है यूट्यूब, जो हमारे यूट्यूब पे जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी एक शिकायत है कि सर आप यूट्यूब पे वीडियो नहीं डाल रहे हैं financial management की। तो मैं बता दूं आप सभी स्टूडेंट को कि financial management नहीं, बहुत सारे सब्जेक्ट की नहीं डल पा रही है, क्योंकि मैं कोई प्रॉब्लम इशू की वजह से फैमिली मेंबर में किसी की, मतलब कि मान लेते हैं कि आ, किसी की डेथ हो गई है फैमिली मेंबर में, तो उस वजह से मैं दिल्ली में बहुत कम ही रुक रहा हूँ, मुझे जाना पड़ रहा है आउट ऑफ दिल्ली। तो जो वीडियो मैनेज करते थे, जिनसे मैं एडिट करवाता था वीडियो, उनको बैठ के करवाना पड़ता है सारा वीडियो ऐड, तो वो अभी हो नहीं पा रहा थोड़ा सा, तो थोड़ा सा डिले होगा, लेकिन आएगा जरूर, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस था। अब आपके पास टाइम नहीं है सर, टाइम आपके पास मात्र सत्तर दिन है और इस सत्तर दिन में आपको सारे चैप्टर करना है।
आप यकीन मानिए स्टार्टिंग से जो बच्चा यूट्यूब पे पढ़ रहा है उसे कुछ दिक्कत नहीं होने वाला। जो बच्चा अभी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है उसको बहुत प्रॉब्लम होगी। अब एक प्रॉब्लम ये मैंने देखा है बच्चों में कि how to जज के we can self study that subject. हम कैसे पता करें कि ये सब्जेक्ट हम सेल्फ स्टडी से पढ़ सकते हैं, कैसे जज किया जाए। उस पॉइंट से सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आपको मैंने बोला लीवरेज चैप्टर, आपने लीवरेज चैप्टर स्टार्ट किया, स्टार्ट करने के बाद आप सारे के सारे क्वेश्चंस आप कर रहे हो और आंसर आपके सही आ रहे हैं, इसका मतलब आपको चैप्टर समझ में आ रहा है। लेकिन आपके मन में एक ऐसा है कि एफएम यार प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, लास्ट में देखूंगा, देखता हूं कोई मेरा हेल्प करेगा, मेरा फ्रेंड बता देगा, या फिर एंड टाइम पे देख लूंगा, कोई चार घंटे की क्लास देख के एक बार मैं खत्म कर लूंगा। अगर आपके माइंड में ये है तो आप समझ जाइए कि आप कहीं ना कहीं जो आप सोच रहे हैं कि सेल्फ स्टडी कर लेंगे तो वो नहीं कर पाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो आप नियर बाय कहीं कोचिंग ले सकते हैं, लाइव क्लासेस आप लें, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि आप उनसे कनेक्ट रहेंगे। हम बात करें आगे अगर financial management में ही आपका जो एफएम सब्जेक्ट है उसी की अगर मैं बात करूं तो एफएम सब्जेक्ट जो है आपके आगे भी काम आएंगे। सिर्फ bcom तक आप इसको सीमित नहीं रखिए कि सर bcom में ही है। फर्दर स्टडी आप आगे अगर सीए करते हो तो आपको जरूरत पड़ेगा, फर्दर स्टडी आप आगे एमबीए करते हो तो जरूरत पड़ेगा, फर्दर स्टडी आप सीपीए करते हो तो भी जरूरत पड़ेगा, फर्दर स्टडी आप एसीसीए करते हो तो भी जरूरत पड़ेगा, यानी financial management एमकॉम करते हो तो जरूरत पड़ेगा। हर जगह पे आपके काम आने वाला सब्जेक्ट्स है और ये सब्जेक्ट कभी बदलता नहीं, इसमें कभी चेंजेस आता नहीं, इसलिए ये हर बार आपको पढ़ना पड़ेगा और बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपके आने वाले समय के लिए। तो हर बच्चों से मैं एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप इस सब्जेक्ट को काम चलाने वाले तरीके से मत पढ़िए, इस सब्जेक्ट को आप अच्छे से पढ़िए जिससे कि आप आगे आने वाले कोई भी करियर अपॉर्चुनिटी देखते हैं उसमें आपको दिक्कत ना आए। मेरे पास क्लासेस की बात करते हैं बच्चे कुछ के सर आप क्लासेस देते हैं क्या? जी हाँ, मैं क्लासेस देता हूं। क्लासेस मेरी होती है लाइव क्लास होती है और जितनी भी लाइव क्लास होती है वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाता है।
रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाता है, नंबर वन। नंबर दो, आपके डाउट के लिए डेडिकेटेड नंबर होता है, जहां पे आपके डाउट सॉल्व कर दिए जाते हैं WhatsApp के थ्रू। नंबर तीन, जो हम ये लिख रहे हैं ये सारे के सारे नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। और हम जो पढ़ाते हैं अपने बच्चों को, वैसे तो आप भी मेरे स्टूडेंट हो, आप भी मेरे बच्चे हो, जो हम पढ़ाते हैं उसके लिए बोलते हैं कि भैया आपको सबसे पहले बुक लेना चाहिए, और बुक का नाम है आरपी रस्तोगी, आरपी रस्तोगी। दूसरे नंबर पे हमें लेना चाहिए टेन ईयर, और टेन ईयर जो होना चाहिए आपका शिवदास का। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर पीडीएफ से पढ़ लेंगे, फोटो से पढ़ लेंगे, तो वो गलती ना करें। अगर आपके मन में ये है तो फिर बेकार है ये पूरी वीडियो देखनी आपके लिए। You must buy book and as well as ten year, क्योंकि ये आपके एसेट्स हैं। सर ये जो आपकी क्लासेस है, ये क्लासेस आपको अभी 450 का मिल जाएगा, 450 का मिल जाएगा, और इसके अंदर आपका full course की फीस है ये। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में नंबर गिवन है, वहां सीधा कांटेक्ट करिए, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो बस मुझे आज की वीडियो में डिस्कस करना था कि एफएम को how to study financial management, तो इस हिसाब से आप पढ़ेंगे तो चाहे आप सेल्फ पढ़ रहे हैं, चाहे आप यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, चाहे आप वेदर कैसे भी पढ़ रहे हैं, तो आपको परेशानी नहीं होगी। होपफुली आपको ये वीडियो समझ में आया हो, और अगर आपको इस वीडियो से, इस चैनल पे अगर आपको थोड़ा बेनिफिट होता है कि हाँ यार सारी चीज़ें अपडेट मिल रही हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और एक और हाँ, जाते जाते गणेश चतुर्थी पे जो बच्चा ये कोर्स बाय करता है उसके लिए प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग एक सब्जेक्ट है, वो बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा एक्टिवेट। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग इस ऑफर में फ्री पे दिया जा रहा है गणेश चतुर्थी के मौके पे। तो यानी हो गया ना आपका एक अमाउंट से दो कोर्स आपको मिल रहा है यहाँ पे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.